पाँच और छः जुलाई का दिन सिंह राशि के लोगों के लिए कैसा होने वाला है? जय माता दी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel में। और आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे 5 जुलाई और 6 जुलाई 2023 के सिंह राशि फल के बारे में। सिंह राशि के लोगों के लिए ये दो दिन कैसे रहेंगे, इन दो दिनों में ग्रहों की स्थिति क्या होगी, नक्षत्र क्या होंगे, कौन सा ग्रह राशि बदलेगा, किस ग्रह का नक्षत्र परिवर्तन होगा, क्या योग बनेंगे और उनका प्रभाव आपकी दिनचर्या को कैसे प्रभावित करेगा। तो हर एक जानकारी मिलेगी आपको इस वीडियो में आपके जीवन से जुड़ी हुई हर क्षेत्र के बारे में, शिक्षा, स्वास्थ्य, करियर, नौकरी, दुकान, प्रेम जीवन, पारिवारिक जीवन, यानी हर एक चीज के बारे में। तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें। चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब भी कर लें और जुड़ जाएं हमारे चैनल के साथ। यहाँ आपको समय समय पर सभी जानकारियाँ मिलती रहती हैं। तो सबसे पहले इन दो दिनों के तिथि नक्षत्र की बात कर लेते हैं। तो सबसे पहले मैं देखिए आपको बता दूं, चार जुलाई से सावन का महीना शुरू हो चुका है और अब हर एक दिन भगवान शिव का प्रिय दिन है। तो 5 जुलाई की पहले बात करते हैं। ये जो है, है बुधवार का दिन है और कृष्ण पक्ष की द्वितीय तिथि है जो सुबह दस ही बजे तक रहेगी। उसके बाद तृतीया लग जाएगी। इस दिन सुबह की शुरुआत तो उत्तराषाढ़ा नक्षत्र में है, लेकिन उसके बाद श्रवण नाम का योग बनेगा जिसके स्वामी होते हैं भगवान विष्णु और बहुत ही अच्छा, बहुत ही शुभ योग है ये। वैद्रति नाम का योग सुबह सात बजकर अड़तालीस मिनट तक, उसके बाद विष्कम्भ नाम का योग बनेगा। दोनों ही योग बहुत अच्छे योग नहीं हैं। चंद्रमा जो है वो मकर राशि में है, शनि की राशि में, और सूर्य मिथुन राशि में है जो कि बुधादित्य राजयोग बना रहे हैं आर्द्रा नक्षत्र में। अब 6 जुलाई का दिन गुरुवार का दिन है। कृष्ण पक्ष की तृतीया तिथि सुबह साढ़े छह बजे तक है, उसके बाद चतुर्थी तिथि लग जाएगी। घनिष्ठ नक्षत्र रहेगा इस दिन, ये शुभ नक्षत्रों की श्रेणी में आता है और प्रीति नाम का योग बनेगा जिसके स्वामी भगवान विष्णु है। बहुत ही अच्छा शुभ योग है ये। और चंद्रमा भी इस दिन दोपहर तक तो मकर राशि में है, उसके बाद आ जाएंगे कुंभ राशि में। और सूर्य का एक परिवर्तन इस दिन है। वैसे तो वो मिथुन राशि में है, ले, लेकिन इस दिन सूर्य आर्द्र नक्षत्र से निकलकर पुनर्वसु नक्षत्र में आ जाएंगे और ये जो नक्षत्र होता है पुनर्वसु नक्षत्र बहुत ही शुभ नक्षत्रों की श्रेणी में आता है। तो ये जो परिवर्तन है ये भी आपके लिए बदलाव लेकर आएगा। आपकी राशि के स्वामी हैं सूर्यदेव और उनका नक्षत्र परिवर्तन आपके लिए कई तरह के बदलाव का कारण बनेगा। तो ये हो गई हमारी ग्रहों की स्थिति। चलिए अब इसी के आधार पर जानते हैं ये दो दिन आपके लिए कैसे हैं। पहले बात करेंगे 5 जुलाई के बारे में। तो देखिए सिंह राशि के जातकों के लिए एक सबसे बड़ी चीज़ तो यह है कि आपका स्वास्थ्य बहुत अच्छा रहेगा, एनर्जेटिक रहेंगे, एनर्जी से भरपूर रहेंगे, हर काम को करने की इच्छा मन में प्रबल रहेगी। आपके दोस्त आपका परिचय किसी खास इंसान से करा सकते हैं जो आपकी सोच पर गहरा प्रभाव डाले और एक्स्ट्रा इनकम के लिए अपने सृजनात्मक विचारों का आप सहारा लेंगे और उन विचारों से आपको काफ़ी कुछ जानने को, सोचने को मिलेगा। शाम का समय दोस्तों के साथ बाहर घूमने फिरने का है और आपके लिए इस वक्त बहुत ज़रूरी है कि आप कुछ ऐसी चीज़ें महसूस कर पाएंगे, या तो मैं कहूँ प्रेम जीवन के मामले में आप काफ़ी अच्छा महसूस कर पाएंगे और इससे जिस पहचान और पुरस्कार की उम्मीद आप कर रहे थे, आपने काम किया, आपके मन में था अगर कोई पहचान आपको मिले या पुरस्कार मिले तो वो थोड़ा टाइम के लिए टल सकती है, लेकिन वो जल्दी ही आपको ज़रूर मिलेगी। आज जो आपका अधिकतर समय है वो कामकाज में बीतेगा और जो आपके पास वक्त होगा उसे आप आराम के लिए भी आज निकाल सकते हैं। आज आपको ऐसा महसूस होगा कि आपका जो जीवन साथी है वो आपके लिए दुनिया में सबसे महत्वपूर्ण है। ऐसी चीज़ें आज आपके मन में आ सकती हैं, कुछ चीज़ों को लेकर, कुछ बातों को लेकर। बाकी आपको सहयोग मिलेगा अगर आपको सहयोग की आवश्यकता थी तो, और आपके स्वभाव में भी जो भावुकता है वो देखने को मिल सकती है और कुछ चीज़ों को लेकर गुस्सा भी आ सकता है, तो थोड़ा सा जो है ध्यान रखें और गुस्से पर नियंत्रण रखना सीखें। बस गुस्से की वजह से आपका काम ना बिगड़े, ये सबसे ज़्यादा ज़रूरी है। कामकाज में वृद्धि तेजी से होगी। आपका जो सारा जोर है वो लोगों से संपर्क बनाने में जाएगा, मजबूत अपने संपर्कों को करने में जाएगा, पारिवारिक जिम्मेदारियों को निभाने में जाएगा। और किसी कारणवश अगर प्रेम संबंध में कुछ भी दिक्कतें आ रही थी तो आज आपके जीवन में उन उस प्रेम की वापसी हो सकती है जो किसी वजह से टूटने की कगार पर था या किसी तरह से भी वहां से आपका बिछड़ गया था। मैसेजेस हो गए, फेसबुक हो गया, इनसे संपर्क आप कर पाएंगे एक दूसरे से। कहीं घूमने जाने की प्रोग्रामिंग भी कर सकते हैं, प्रोग्राम बना सकते हैं। सोशल मीडिया से आपका जुड़ाव जो है वो अच्छा खासा रहेगा। और शाम का समय बहुत अच्छा है, शाम का समय आपके लिए बहुत ही उत्तम दिखाई दे रहा है। तीन से चार बजे का बहुत ही उत्तम है। इसके अलावा जो चंद्रमा की स्थिति है वो क्या करेगी, आपके जो राजनीति के क्षेत्र से जुड़े लोग हैं ना, आज उनके कौशल की परीक्षा हो सकती है, तो उनको कोई अपॉर्चुनिटी मिल सकती है जहां अगर आप अच्छा करते हैं तो आगे बढ़ने के चांसेस रहेंगे। तो उन लोगों का आज थोड़ा सा ध्यान जरूर रखना है। धैर्य और शांति सबसे बड़ी चीज़ है आपके लिए। धैर्य रखते हुए, शांति रखते हुए आप अगर कुछ कार्य करेंगे और हरे रंग का कुछ पहन लें या हरे रंग का एक रुमाल भी ले लेंगे तो भी अच्छा रहेगा और चीज़ें जो है वो आपके अनुकूल, आपके अनुरूप चलना शुरू हो जाएंगी। तो कुल मिलाकर दिन अच्छा है। और अब बात करेंगे हम यहाँ 6 जुलाई के बारे में। इस दिन आपकी राशि के स्वामी जो सूर्य देव हैं उनके नक्षत्र का परिवर्तन होगा। बहुत ही शुभ नक्षत्र में उनका प्रवेश होने वाला है जो कि पुनर्वसु नक्षत्र है और 27 नक्षत्रों में से एक शुभ नक्षत्र की श्रेणी में आता है। तो सिंह राशि वाले जातकों के लिए कई तरह से शुभ संकेत हैं। अगर आप विदेश जाने के लिए वर्क परमिट या वीजे का इंतजार कर रहे हैं तो आपको बहुत बड़ी खुशखबरी इस काम के लिए मिल सकती है और इसके लिए आपने बहुत इंतजार किया है तो ये खुशखबरी आपके लिए बहुत मायने रखेगी।
इस अवसर का पूरा मज़ा लेंगे, पूरा फ़ायदा उठाएंगे, बहुत खुशी के साथ दिन बीतेगा, क्योंकि आपकी जो एक इच्छा थी वो इच्छा आपकी पूरी हो जाएगी। और कामकाज के सिलसिले में कैसे भी आपको विदेश जाने का मौका मिलेगा। देखिए, जैसा उम्मीद करेंगे यात्रा वैसी फ़ायदेमंद आपके लिए रहेगी। मन में बस पॉजिटिविटी रखें और आपको लगेगा आपने जो योजना बनाई है वो बहुत सक्सेसफुल हो गई है। तो उम्मीद ही एक ऐसी चीज़ होती है जो आपको आगे लेकर जाती है और उम्मीद से दुनिया कायम जो एक कहावत है वो वाकई में सच होती है। तो आपने उम्मीद की और आप उसमें सक्सेसफुल हुए, आप उसमें लाभ प्राप्ति के लिए बिल्कुल तैयार हैं। धार्मिक कार्यों से जुड़ेंगे, प्रभावशाली लोगों के संपर्क में रहेंगे, अच्छे परिणाम मिलेंगे। आप अपनी कुछ छुपी हुई खासियत का इस्तेमाल भी इस दिन कर सकते हैं अपने दिन को बेहतरीन बनाने के लिए। मानसिक रूप से ताजगी का एहसास होगा, नए नए आइडियाज आ सकते हैं, नए नए मस्तिष्क में विचार रहेंगे तो अच्छा रहेगा। और मन में रहेगा कुछ जोखिम उठाने का कि क्यों ना ये कार्य शुरू किया जाए, क्यों ना इस तरह का काम किया जाए। तो मैं बता दूं, आप जोखिम ज़रूर उठाएं, क्योंकि जब तक आप जोखिम नहीं उठाएंगे तब तक नहीं पता चलेगा कि आप क्या कर सकते हैं। धन की प्राप्ति आज होती हुई दिख रही है, धन प्राप्ति सुगम रहेगी, भाग्य का साथ भी मिलेगा, सामाजिक कामों में भी मन लगेगा और अपने मन की बातें भी आप शेयर कर पाएंगे, मन में जो बातें हैं उनको आप शेयर कर पाएंगे। जीवन साथी के साथ अच्छा समय है और लव रिलेशन भी आपके जो हैं वो ठीक ठाक ही दिखाई दे रहे हैं, यानी कि अच्छे से चलते हुए दिखाई दे रहे हैं। अब यहाँ सावन का महीना शुरू हो चुका है, तो भगवान शिव की आराधना जरूर करें, भगवान शिव को जल अर्पित करें, उनके पसंदीदा चीज़ों से उनकी प्रसन्न करने का कार्य करें, तो आपकी इच्छाएं भी पूरी होंगी। और साथ ही चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें।